राम राम। Karnatak में भारतीय जनता पार्टी का भ्रष्टाचारी विधायक भगोड़ा है और उस भ्रष्टाचारी विधायक के भ्रष्टाचारी बेटे को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। हालांकि वो लोकायुक्त तो पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उसे शिकायत मिली थी और उस शिकायत के आधार पर उसने रंगे हाथों पकड़ा। उसके बाद विधायक के घर और कार्यालय से आठ करोड़ से अधिक नकद मिला है। भ्रष्टाचारी विधायक है। Karnatak में भ्रष्टाचार का मामला कोई नया मामला नहीं है। कई बार तो हम यूं भी कहते हैं, हमें भी लगता है कई बार राजनीतिक बहस करते हुए, विश्लेषण करते हुए, कि दक्षिण भारत के राज्यों में तो शायद भ्रष्टाचार बिल्कुल ही मुद्दा नहीं। फिर लगता है कि उत्तर भारत में ही कौन सा भ्रष्टाचार का मुद्दा है। आज भी लालू प्रसाद यादव को सामाजिक न्याय का मसीहा कह दिया जाता है, जबकि वो दोषी हो चुके हैं। आज भी विपक्षी एकता के नाम पर भ्रष्टाचारियों की एक फौज खड़ी हो जाती। लेकिन फिर भी Karnatak इस मामले में कुछ ज्यादा ही बदनाम है। आप सोचिए कि येदियुरप्पा भाजपा के दिग्गज नेता और जिनको खारिज करने का साहस भारतीय जनता पार्टी भी नहीं कर पा रही, उन येदियुरप्पा के ऊपर भी बहुत गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे, उनको कुर्सी तक छोड़नी पड़ी थी। अब सवाल ये कि जो ताजा भ्रष्टाचार का मामला है ये क्या है? क्या ये जो भ्रष्टाचार का मामला है, इस भ्रष्टाचार के मामले में भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व, उसकी भी कोई भूमिका है? क्या भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व की इसमें मौन सहमति है अपने ही विधायक को पकड़वाने में? विधायक अभी भागा हुआ है, उसका बेटा गिरफ्तार हो गया है। क्या बसवराज बोम्मई सरकार ने अपने ऊपर लग रहे भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्ति पाने के लिए चुनाव से ठीक पहले अपने विधायक पर कार्रवाई के लिए स्वीकृति दे दी? ये सब जानते हैं कि इतने हाई प्रोफाइल विधायक को पकड़ना इतना आसान नहीं होता और जाहिर है कोई भी यूं ही कार्रवाई भी नहीं हो जाती। अब जरा कुछ बातें मैं आपको बताता हूं जो जानना बहुत जरूरी है।
येदियुरप्पा जेल गए हैं, लेकिन प्रभावी लिंगायत नेता हैं, इसलिए येदियुरप्पा को हटाकर नहीं रह सकते। Karnatak में सत्ता से दूर हो जाते अगर येदियुरप्पा को दूर करते। इसलिए जब उनको हटाया गया मुख्यमंत्री पद से, तो नरेंद्रमोदी जैसा ताकतवर नेता है, इसलिए हटा पाए। लेकिन उनको भारतीय जनता पार्टी की सर्वोच्च केंद्रीय संसदीय समिति का हिस्सा बनाया गया, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह से मजबूरी थी, हटाया, लेकिन उनको शामिल किया, संदेश दिया। अभी प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी के वो वीडियो खूब चर्चा में रहे, वो चित्र चर्चा में रहे जिसमें वो हाथ पकड़े हुए येदियुरप्पा का जा रहे हैं, छोड़ेंगे नहीं, सम्मान दे रहे थे। अब ये सब समझने के बाद येदियुरप्पा के करीबी इस विधायक पर लोकायुक्त पुलिस के छापे को समझिए। ये येदियुरप्पा का बहुत नजदीकी विधायक है, इतना नजदीकी जब येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद से हटाया गया था तो इस विधायक के ड्राइवर की रोते हुए तस्वीरें टीवी चैनलों पर खूब चल रही थी। इसलिए भी ये जानना बहुत जरूरी है। कुल मिलाकर कहें तो Karnatak में लोकायुक्त को अधिकार मिलने और छीनने, फिर से मिलने की यह कहानी आपको जरूर सुननी चाहिए। Karnatak के जो कहें कि लोकायुक्त पुलिस ने जो पकड़ा है वो कौन है? भारतीय जनता पार्टी के विधायक का बेटा है, भाजपा विधायक फरार है, उसका नाम है मॉडल वृक्षप्पा विरूपक्षप्पा। बहत्तर वर्ष के हो गए हैं। कितना भ्रष्टाचार किया होगा अंदाजा लगाइए। कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी पर पहले से ही हमला बहुत तेज कर दिया है। आपको याद होगा उन्होंने पोस्टर लगा दिया था पेटीएम की तरह पेसीएम, बसवराज बोम्मई की फोटो डाल के। एक कार्यक्रम में कुछ ठेकेदारों ने कहा था चालीस परसेंट कमीशन लिया जाता है यहां, उसके बाद फोर्टी परसेंट कमीशन गवर्नमेंट कह दिया था Karnatak को। बड़ा गंभीर आरोप था। वैसे हम भले कहें कि दक्षिण भारत में आरोप कुछ होता नहीं है, देखिए जो विधायक इधर से उधर गए सब पैसे वाले थे, सबके ऊपर आरोप थे, सब जीत के फिर से आ गए, लेकिन फिर भी इतने गंभीर आरोप हो तो मामला तो बनता है। और हर कोई ये जानता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई करने में कोई कोताही नहीं करते। भारतीय जनता पार्टी में जो लोग हैं उनके भी भ्रष्टाचार पर लगाम लगाई गई। अब सवाल ये कि क्या ये जो पेसीएम और 40% कमीशन है इस पर यह कार्रवाई हुई है? क्या बसवराज बोम्मई खुद भी चाहते हैं कि ये कार्रवाई हो, ये कमीशन खोरी वाला जो आरोप है वो हटे? क्योंकि अब तो अरविंद केजरीवाल भी मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद यही आरोप लगा रहे हैं।
यहां एक बात और जान लीजिए कि ये जो विरूपक्षप्पा हैं, ये लिंगायत हैं, उनकी उपजाति वही है जो बासवराज बोम्मई की है। लिंगायत नेता ही येदियुरप्पा भी है। येदियुरप्पा मुख्यमंत्री थे तो इनको Karnataka soaps and detergents limited का चेयरमैन बना दिया था। उस वक्त इनका बेटा भी उसी समय एडवाइजर और दूसरे पदों पर था। भाजपा ने येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद से 2021 में हटा दिया, लेकिन विरूपक्षप्पा बने रहे। विरूपक्षप्पा का ड्राइवर जो मैंने बताया कि टीवी चैनलों पर रोता हुआ दिखा था उस वक्त, अब उसी विरूपक्षप्पा और उसके बेटे पर लोकायुक्त पुलिस के छापे हैं। केंद्रीय नेतृत्व की बिना सहमति के हो रहे हैं क्या, या हो सकते हैं क्या? और इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट है जो इन सारे सवालों का जवाब बहुत विस्तार से देती है। इस रिपोर्ट में साफ साफ बताया गया है कि भाजपा सरकार लगातार यह आरोप लगाती रही, भाजपा लगातार यह आरोप लगाती रही है जब सरकार में नहीं थी, कि सिद्धारमैया की सरकार ने कांग्रेस की लोकायुक्त पुलिस के अधिकार छीन लिए, उसके बाद से कोई मामला नहीं हुआ। रिपोर्ट में यह भी सवाल है कि क्या लोकायुक्त अब सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार जैसे दिग्गज कांग्रेसी नेताओं के भ्रष्टाचार के पुराने मामले भी खोलेगी नए सिरे से? कितना भी कहा जाए, और मैं बार बार कह रहा हूं कि देखिए भ्रष्टाचार कहा जाता है कि असर नहीं करता, सबको ठीक लगता है अपनी जेब में पैसा आ जाए, लेकिन कभी तो भ्रष्टाचार असर कर जाता है। सार्वजनिक तौर पर ऐसे भीषण भ्रष्टाचार को कोई पसंद नहीं करता है। और भारतीय जनता पार्टी चुनावों से पहले अब विमर्श अपने पक्ष में खड़ा करना चाहती है। अब यहां तथ्य है जो इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में भी बहुत साफ है। 2015 में सिद्धारमैया ने लोकायुक्त पुलिस के अधिकार छीन लिए थे और अगस्त 2022 में कर्नाटक उच्च न्यायालय के आदेश के बाद लोकायुक्त पुलिस के अधिकार वापस मिले। 2015 से 2022 तक लोकायुक्त पुलिस से अधिकार छीनने के बाद कांग्रेस हो, जेडीएस हो या भाजपा हो, किसी भी सरकार में भ्रष्टाचार के मामले पर आगे नहीं बढ़े। और जो सिद्धारमैया ने एसीबी बनाई थी, उस एसीबी पुलिस को कोई भ्रष्टाचार का मामला खोलने की इजाजत ही नहीं मिली। अब आप इसी से समझ लीजिए कि सिद्धारमैया ने क्या किया था, जिसको जेडीएस और फिर येदियुरप्पा भी बनाए रहे। लेकिन अब लगता है कि चूंकि येदियुरप्पा को मना लिया गया है, नरेंद्रमोदी उनको समझा चुके हैं, और अब नरेंद्रमोदी कर्नाटक में भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई के लिए बड़ा मन बना चुके हैं। ठीक उसी तरह जैसे लाल कृष्ण आडवाणी ने येदियुरप्पा को गिरफ्तार करा दिया था। आडवाणी जी ने पूरे देश में जन चेतना मार्च निकाला था। 2011 में लोकायुक्त पुलिस ने ही गिरफ्तार किया था। इसको समझिए, मुख्यमंत्री रहते हुए उस वक्त क्या घोटाला था, एक जमीन का घोटाला था, उसके लिए रिश्वत ली गई थी।
येदियुरप्पा के नजदीकी विधायक कृष्णैया शेट्टी और कट्टा नायडू, इनको भी गिरफ्तार किया गया था उस वक्त। बाद में सिद्धारमैया जब आए तो लोकायुक्त पुलिस के अधिकार छीन लिए, छीन कर भ्रष्टाचार के मामलों में कार्रवाई के लिए एसीबी बना दिया, एंटी करप्शन ब्यूरो। लेकिन क्या हुआ यह जानना बहुत जरूरी है। अगस्त 2022 में जब कर्नाटक उच्च उच्च न्यायालय ने लोकायुक्त के अधिकार बहाल किए तो एक आंकड़ा बताया है। ये आंकड़ा जरा सुनिए, आंखें खोल देगा जो कांग्रेस 40 परसेंट कमीशन और पेसीएम की बात कर रही, कितना भ्रष्टाचार को बचाया, कितना संरक्षित किया गया सिद्धारमैया सरकार में, ये सामने आ जाएगा। आंकड़ा है कि जब से हटाया गया, यानी एसीबी को दिया गया अधिकार, एसीबी ने एक भी मामले, यानी 2016 मार्च में आई थी अस्तित्व में एसीबी, और तब से अगस्त 2022 तक एक भी भ्रष्टाचार का मामला नहीं खुला। जबकि उन्नीस सौ चौरानवे से 2015 के बीच में लोकायुक्त पुलिस ने क्या-क्या किया था? सड़सठ पॉलिटिशियन राजनेताओं के खिलाफ, 28 आईएएस ऑफिसर्स आईएएस अधिकारियों के खिलाफ, 8 आईपीएस अधिकारियों के खिलाफ लोकायुक्त पुलिस ने कार्रवाई की थी भ्रष्टाचार के मामलों में। और उस लोकायुक्त के अधिकार सिद्धारमैया की कांग्रेसी सरकार ने छीन लिए। ये इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में बहुत साफ-साफ लिखा है। अब लोकायुक्त फिर से शक्ति पा गया है, भले ही उच्च न्यायालय के हवाले से हो, लेकिन लग रहा है कि नरेंद्र मोदी कर्नाटक में अपने घर की गंदगी भी साफ करने के मूड में हैं। और इन्हीं बसवराज बोम्मई ने किसको, बी एस पाटिल, ये फॉर्मर हाईकोर्ट जज हैं, उन्हें लोकायुक्त बनाया है। कार्रवाई दनादन हो रही है, यूं ही तो नहीं हो रही है। इसीलिए इस कहानी को आप सबको जानना बहुत जरूरी था, मेरे सामाजिक परिवार के हर सदस्य को। आगे नजर रखिए, कर्नाटक में भ्रष्टाचार पर बहुत सी बड़ी कार्रवाइयां भी होनी है, ये सिर्फ शुरुआत है। बहुत बहुत धन्यवाद।